Hello everyone, so newly appointed CAG से कंसर्निंग न्यूज़ आई है। तो मिस्टर gc murmu जो है उनको नया सीएजी बनाया गया है। तो सीएजी का जो आपका चैप्टर होगा एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से वो इंपॉर्टेंट हो जाएगा, इसको छोड़ के मत जाइएगा। अपॉइंटमेंट के लिए क्या उनकी क्वालिफिकेशन होनी चाहिए, ये सब चीज़ें आप पढ़ लीजिएगा। कुछ इनके बारे में देखते हैं। तो girish chandra murmu जो है, तो अभी रिसेंटली ये डिसीजन लिया गया है इनको सीएजी बनाने का। एंड इसके अलावा पहले he was the lieutenant governor of UT Jammu and Kashmir. तो जम्मू एंड कश्मीर को जो यूटी बनाया गया था तो उसके जो फर्स्ट एलजी अपॉइंट किए गए थे वो मिस्टर मुर्मू ही थे। इसके अलावा आईएएस ऑफिसर रह चुके हैं, 60 ईयर ओल्ड एंड 1985 बैच के हैं, गुजरात काडर को बिलोंग करते हैं और प्राइम मिनिस्टर मिस्टर मोदी के साथ भी ये काम कर चुके हैं जब वो चीफ मिनिस्टर थे। तो यहाँ पे गुजरात काडर है, फर्स्ट एलजी रहे हैं यूटी जेएनके के। इसके अलावा he was secretary in the ministry of finance जब इनका यहाँ पे अपॉइंटमेंट हुआ एज एलजी, और प्राइम मिनिस्टर मोदी के साथ भी जब वो गुजरात में चीफ मिनिस्टर थे उनके साथ काम कर चुके हैं। तो ये तो चीजें हो गई प्रेजेंट सीएजी के बारे में। लेकिन अब आपके लिए जो सीएजी वाला चैप्टर है पॉलिटिकल साइंस के अंदर, अगर आप लक्ष्मीकांत पढ़ रहे हैं तो वो अच्छे से करके जाइएगा। इसमें आप देख लीजिएगा कि सीएजी की क्वालिफिकेशंस क्या होती हैं, ठीक है, इनका टेन्योर क्या होता है, ठीक है, इनकी पावर्स क्या होती हैं, इनके फंक्शंस क्या होते हैं। ये सारी चीजें जो हैं एग्जाम के पर्सपेक्टिव से आप काफी इंपॉर्टेंट हो गई है because there is a recent change. मैंने आपको पहले भी बताया था कि करंट अफेयर्स में कुछ आता है तो कहीं ना कहीं जो आपका स्टैटिक सब्जेक्ट होता है उसके लिए वो इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो सीएजी का चैप्टर आप अच्छे से करके जाइएगा इस प्रीलिम्स एग्जाम के लिए। Thanks for watching, have a nice day.